नमस्कार दोस्तो मैं हूँ रभी खरकाटे और मेरा यूट्यूब चैनल मेकेनिक ज्यान में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं मैं इस आप कैसा एसेंबल करते हैं J us success gearbox का दोस्तो हमने पिछली वीडियो में बताया था कि लिप मारता है कि किस कारण से मारता है अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो ऐटिम को ख्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों एक छोटी से रिक्वेस्ट है अभी तक हमारे चनल मेकेनिक ग्यान को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लिजे साती बेल आइकान को प्रेस कर दीजे इससे क्या होगा दोस्तों मैं जब भी कोई नई वीडियो अ मैंशाप और इस मैंशाप को दोस्तों हम बेक सैट से पहले कम्प्रेट करना स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों सबसे पहले हमें दो नंबर गेर का रोलर बेरिंग फिट करना है दोस्तों रोलर बेरिंग फिटिंग करने से पहले आप रोलर बेरिंग को गेर आईल से भीगा भीखाने के बाद में आप डायरेक में चाप में फिटिंग कर दे उसके बाद दोस्तो हमें दो नंबर गेर फिट करना है तो दोस्तो इस वीडियो को लाश तक देखना और ध्यान से देखना आप में सब फिटिंग करना सीख जाओगे और कौन से पार्ट का क्या नाम है इस व रिंग को फिटिंग करना है ठीक है चलिए अब दोस्तों हमें गेर हब को फिटि करना है जो की एक नमबर और दो नमबर गेर का हब है दोस्तों गेर हब फिटिंग करने के लिए सबसे पहले तो मेंच आपका जो मेनिंग होता है उससे मेच करना है और मेच करने के बाद में हलक गेर और दो नमबर गेर का स्लू फिट करना है और स्लू फिट करने के बाद में हमें सेंक्रो किट फिटिंग करना है एक नमबर दो नमबर गेर में सेंक्रो किट में सिर्फ एक बॉल पिन और एक स्प्रिंग लगता है जो की तीन जगर पे लगता है तीन तीन छे ये दोनों को फिट करना है उसके स्लू को दबा देना है तो देख सकते हैं दोस्तों सेंक्रो फिटिंग करना कितना आसान है सिर्प हलका सा स्प्रिंग का गाला मिलाना है बाल पिन का और उसको हलका सा हाथ से प्रेस कर देना है एकदम आजसानी से फिटिंग हो जाएगा अब दोस्तों हमें फिर से एक सेंक्रो रिंग फिट करना है सेंक्रो रिंग फिटिंग करने के बाद में आप स्लू को हलका सा उपर लेना है उसके बाद में सेंक्रो को निकाल कर चेक कर लेना है कि spring पीलिट पीन जो है सही जगह पे बैठी है या नहीं इसके बाद दोस्तो हमें एक नंबर गेर फिट करना है जो कि centuries कौन गेर में ही लगा होता है वो गेर के गेर आटेच होता है वो अलग से नहीं आता है दोस्तो उससे पहले हमें Mark üzerine repentance करना होगा जो कि इसे सर्क्लिप कहा जाता है देख सक्ते हैं सर्क्लिप फिट हो चुका है चलिए अब हम एक नंबर गेर का रोलर वेरिंग को आईल लगा कर ट्रुटिंग कर देते हैं उसके बाद में हम एक नंबर गेर को भी फिटिंग कर देंगे दोस्तों अगर आप लोगों को जेटाव S6 का पार्ट केटलाग चाहिए तो आप प्ले स्टोर से मेकनिक ग्यान एप को डाउनलोड कर सकते हैं जो की हर मशीन और हर गाडियों का पार्ट केटलाग उपलब्द है अगर आप मेकनिक ग्यान एप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों हमने एक नमबर गेर को भी फिट कर लिया है दोस्तों इसका जो नाम है फिक्सेट रिवर्ज डॉग कलच ठीक है तो दोस्तों ये जो कॉलर वाली भाग है ये उपर के साइड में रहना चीए दोस्तों अगर यहाँ वुल्टप फिट हो जाए तो आपका रिवर्ज गेर एनी टाइम फसा का फसा ही रहेगा गेर कभी फिरी नहीं होगा तो दोस्तों आपको जब भी मेंचाप फिट करते हैं उस समय आपको ध्यान रखना है इस डॉग कलच को इसी प्रकार से आपको फिट करना है ठीक है तो दोस्तों रोलर बेरिंग गेर शीफ जो है एकदम साथ में फिट करना है आपको जब भी आप उसे फिटिंग करें शीफ को उस समय आपको हल्का सा ऑइल डालकर गेर को घुमाते रहना है और हल्की हल्की चोट उसमे चोट मारते रहना है ठीक है दोस्तो अभी तक हमारे चैनल मेकेनिक ग्यान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए साथी बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए इससे क्या होगा दोस्तो मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा तो नोटिपी के संगे तो आपको मिल जाए करेगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना दोस्तो तो देख सकते हैं दोस्तो हमने रिवर्स गेर का स्लू भी फिट कर लिया है अब चलिए हम मेंश आपको कर लेते हैं सीधा मतलब अभी तो हम फिलाल बेक साइट से कंपलेट कर रहे थे अब लेकिन हम फ्रंट साइट से कंपलेट करेंगे तो दोस्तो सबसे पहले हमें तीन नंबर गेर का रोलर बेरिंग फिट करना होगा उसके बाद दोस्तो हमें तीन नंबर गेर फिट करना होगा दोस्तो इस fitting को ध्यान में रखना है आप लोग को कहीं आप उल्टा न फिट कर वैट हो ठीक है हम जिस प्रकार से आप लोग को बता रहे हैं आप लोग उसी प्रकार से एक मेंशाप को fitting कर सकते हो अगर आपको मेंशाप fitting नहीं भी करना आता है तो इस वीडियो को देखकर आप मेंशाप fitting करना सिख जाएंगे उसके बाद दोस्तो हमें सैंक्रो कौन fitting करना है तीन नंबर का और साथ में सैंक्रो रिंग को भी हमने fitting कर दिया है यह देख सकते हैं चलिए हम इसे भी पिट कर लेते हैं ठीक है इसके बाद दोस्तों हमें सैंक्रोनाइजर हब फिट करना है इसे हम गेर हब भी बुलते हैं और इसका जो सही नाम है सैंक्रोनाइजर हब है ये तीन नमबर और चार नमबर गेर का है दोस्तो और हमने इस सेंक्रोनाइजर हब को पहले से ही सेंक्रो केट डाल कर कम्पिट कर लिया था अभी हमने पहले ही एक बताया था एक नमबर और दो नमबर गेर का सेंक्रो कैसा चेंज किया था उसी प्रकार से आपको तीन नमबर और चार नमबर गेर का भी सेंक्रो किट चेंज कर लेना है ठीक है दोस्तो हमने इसलिए ऐसा किया ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी नहो दोस्तो आपको सेंक्रोनाइजर हाब फिटिंग करते ध्यान देना है नीचे साइट का जो सेंक्रो रिंग है उसका कॉलर मिला कर आपको सेंक्रोनाइजर हाब को फिटिंग करना है तो देख सकते हैं दोस्तो हमने कितने आसानी से तीन नमबर चार नमबर गेर का सेंक्रोनाइजर हाब को फिटिंग कर दिया है इसके बाद दोस्तों हमें सेंक्रो रिंग फिट करना है चार नमबर गेर का और सेंक्रो कौन भी फिट करना है चार नमबर गेर का तो देख सकते हैं हमने ये दोनों को फिट कर दिया है उसके बाद दोस्तों हमें चार नमबर गेर को फिटिंग कर देना है ठीक है उसके बाद आपको सबसे पहले गेर और बेरिंग इसको दोनों को घुमाते रहना है हलकी हलकी चोट मारना है उसी प्रकास जैसे हमने रिवर्स गेर में स्लू फिट किया था ठीक है दोस्तो हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करने वाले हैं गेर बाक्स फिटिंग करने का सबसे आसान तरीका जी हाँ सही सुना आप लोगों ने दोस्तो हम इसके बाद जो वीडियो अपलोड करने वाले हैं गेर बाक्स फिटिंग करने का सबसे आसान तरीका और उस वीडियो को हम अपलोड करने वाले हैं तो देख सकते हैं हमने चानमबर गेर का स्लूवी फिट कर लिया उसके बाद में दोस्तो हमें लॉक फिट करना है मेंशाप का लॉक जिसे हम मेंशाप सरकलिप कहते हैं तो देख सकते हैं दोस्तो हमने मेंजसाब सर्क्लिप को भी ही फिट कर दिया है उसके बाद दोस्तो हम गेर लगा कर चेक कर लेते है तो सबसे पहले दोस्तो हम लगाते हैं तीन नमबर गेर को और तीन नमबर गेर लगाने के बाद हम चेक कर लेते हैं देख सकते हैं दोस्तों 3 नंबर लग चुका है अब चलिए नूटल कर करके हम स्चान 6 नंबर घिर को भी लगाए comparing वह चेक कर लेते हैं तुँल देख सकते हैं दोस्तों कितने इजी तरीके से गेर लग रहा है दोस्तों upfront को में सब Hij娘 करते कर अच्छे से फ्री कर लेना है 팔 Biz के बाद दोस्तो हमें 5 और 6 नंबर गेर का सेंगλों किट दा तो मेंज साइब है जो हमने सेंग्रों रिंग और सेंख्रों को फिट जैंड किया है उसे हम निकाल दे है उसका नाम है spring ball pin और plunger इसमें टीन टाइप के लगते हैं जो कि हमने अल्डेडी फिटिंग कर दिया है उसके बाद में आपको एक एक करके घुमा घुमा करके उलको हलका हलका प्रेस करना है उसके बाद में आपका sencro kit fit हो जाएगा उसके बाद में एसEmbl को लेना है और main sharpt में fitting कर देना है तो देख सकते हैं दोस्तो हमने fitting कर दिया है अब दोस्तो इसके उपर लगेगा एक sencro ring और एक लगेगा sencro cone और उसके बाद में लगेगा एक bearing जो की होगा top bearing तो देख सकते हैं दोस्तों प्रौपर गेर काम कर रहा है थिक है अब दोस्तो हमें सेंक्रो कॉन और सेंक्रोरिंग को बहार निकालना है उसके बाद में एक सर क्लिप फिट करना है मैंशाब का जो की होगा ये लाज सर क्लिप इसे फिटिंग करने के बाद में दोस्तो हमें सेंक्रो कोन और सेंक्रो रिंग को फिट करना है उसके बाद में रोलर बेरिंग फिटिंग कर देना है जो की टाप बेरिंग वोला जाता है तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा अगर दोस्तों पसंद आया होगा तो एक लाइक जरूर करना और अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हो